आइए आप सभी का स्वागत है देखे और सीखे The Knitting Channel में। तो मैं सबके लिए एक डिज़ाइन लेके आई हूँ। इस डिज़ाइन से आप लेस बना सकते हैं या फिर इसे चेन बनाते हुए आप इसमें कोई भी प्रोजेक्ट बना सकती हैं, जैसे कि आप टॉप बना लें या फिर हल्के फुल्के के लिए आप यहाँ पे स्टॉल बना सकती हैं इसे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए हम नाइन चेन लेंगे। इस तरह से बॉर्डर बनाते हुए आप लेस बना सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा, और चेन बनाते हुए बनाएंगे तो कोई भी प्रोजेक्ट बना सकती हैं। तो यहाँ से सबसे पहले हम चेन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। तो यहाँ पे धागा की बात कर लो, आप कोई भी यहाँ पे ले सकती हैं, जो ये मैंने ऊन ली हुई है, थ्री प्लाई, फोर प्लाई, या फिर आप धागा से भी बना सकती हैं। क्रोशिया नंबर यहाँ पे थ्री एम एम लिया हुआ मैंने, और जब आप यहाँ पे धागे से यूज़ करेंगी इस तरह से तो zero point seventy five M M ले, ठीक है। अब देखिए किस तरह से बनाएंगे हम। सेकंड वाली चेन पे डालेंगे और सिंगल क्रोशिया करेंगे। अब हर एक चेन पे डालते हुए एक एक सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। टोटल यहाँ पे हमारी आठ सिंगल क्रोशिया बन के आएगी, क्योंकि हमने नौ चेन ली हुई है तो एक स्किप कर दिया हमने, तो टोटल हमारे पास आठ सिंगल क्रोशिया बन के आएगी। आठ सिंगल क्रोशिया करने के बाद देखिए किस तरह से बनेगी ये। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें आप लोग। वीडियो को लाइक नहीं करती तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें आप लोग। इससे पता चलती है कि वीडियो मेरी कैसी लगी, आप सबको अच्छी लगी या फिर नहीं लगी, इसलिए लाइक करने के लिए कहा जाता है। अगर अच्छी लगती है थोड़ी सी भी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें आप लोग। तो देखिए पहली रो हमारी कंप्लीट हुई, फिर एक चेन लेंगे, पलट जाएंगे हम इधर। चेन के दो पार्ट होते हैं, एक बाहर की और एक अंदर की। जो बाहर की ओर है उसमें हम डालेंगे यहाँ पे और सिंगल क्रोशिया की लाइन कंप्लीट करेंगे। अगर लेस की बना रहे हैं तो ये जो पट्टी मैं बना रही हूँ इसे आप अपने अनुसार जो भी प्रोजेक्ट बना रहे हो उस हिसाब से आप इसमें इसमें इस तरह से बॉर्डर लाइन पहले बना लें। बॉर्डर लाइन बनाने के बाद फिर आगे दिखाती हूँ कि कैसे बनाना है इसमें इस डिज़ाइन को, ठीक है। बहुत ही ईजी है, दो लाइन की डिज़ाइन है, बहुत ही प्यारी और खूबसूरत बन के आती है ये। इस तरह से करते हुए देखिए हमारी दूसरी लाइन हो गई। फिर एक चेन लेंगे, पलट जाएंगे, फिर आधे भाग में बनाएंगे हम। फर्स्ट वाले चेन पे डाला हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया, फिर चेन उठाएंगे आधा, फिर सिंगल क्रोशिया, इस तरह से करते हुए हम ये लाइनें कंप्लीट करेंगे, ठीक है। समझ में आ गया कि किस तरह से आपको बनाना है। तो चलिए मैंने बना के रखा हुआ आपको दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे टोटल मैंने अट्ठाईस रो बना के कंप्लीट कर ली है। इस तरह से अगर काउंट करते हैं तो ये एक लाइन हो गई, फिर नीचे की ओर जो जाती है इसे दूसरी लाइन काउंट करेंगे, जो उभरी हुई है ये तीसरी हो गई, नीचे की जो लाइन दिख रही है चौथी, फिर ऊपर पांचवी, छठी, इस तरह से करते हुए टोटल हमने अट्ठाईस रो बना के कंप्लीट की हुई है। अब इसे इस तरह से पलट लेंगे। यहाँ पे पांच चेन लेंगे हम, देखें एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच चेन लेने के बाद क्रोशे पे दो बार धागा लेंगे, एक और ये दो, यानी ट्रिपल क्रोशे बनाना है। ये जो पहला उभार जो दिख रहा है आपको, देखिए ये वाले, इसे छोड़ते हुए जो दूसरे नंबर की उभार है, उभरा हुआ जो हमारे पास जो सिंगल क्रोशे है इसमें डालेंगे हम, देखिए यहाँ पे यहाँ पर डालने के बाद दो दो फंदे करते हुए हम दो बार निकालेंगे और एक फंदा हम क्रोसे पे ही छोड़ देंगे। फिर से क्रोसे पे धागा लेंगे दो बार। यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया बनाना है, लेकिन पूरा नहीं बनाना हमें, एक एक फंदा हम क्रोसे पे ही छोड़ते जाएँगे। ये हो गया, दो हो गई। फिर इस जगह पे डालेंगे, दो फंदे निकाले और फिर से दो फंदे। टोटल हमारे पास यहाँ क्रोसे पे चार फंदे दिखेंगे आपको। तो पहले तीन फंदों को बंद करना है आपको। इस तरह से लिया हमने, तीन फंदे बंद किए, फिर लास्ट का फंदा बंद करेंगे। अब यहाँ पे हम छः चेन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः चेन लेने के बाद देखिए फिर से क्रोसे पे दो बार धागा लेंगे, एक और ये दो। सेम इसी जगह पे डालेंगे और फिर से हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। दो फंदे निकाले और फिर से दो फंदे, एक फंदा क्रोसे पे ही छोड़ देना। फिर से दो फंदे लेने हैं आपको, दो फंदा निकालेंगे और फिर से दो फंदा निकालेंगे। एक एक हम क्रोसे पे ही छोड़ते हुए जाएंगे। इस तरह से लेंगे, फिर से दो फंदा निकालेंगे और फिर से दो फंदा निकालेंगे। तो टोटल हमारे पास चार फंदे हो जाते हैं। पहले इन तीनों को निकालेंगे, फिर लास्ट वाले फंदे को निकालेंगे। इस तरह से तीन फंदे को निकाला हमने, फिर लास्ट वाले फंदे को। तो डिज़ाइन कुछ इस तरह से हमारी बनी है। क्रोशिया पे धागा ले लिया हमने दो बार। फिर देखिए ये जो पहला बार दिख रहा है आपको, ये डिज़ाइन बनने के आदि वाली, इसे छोड़ेंगे, स्किप करेंगे। इसके बाद वाली जो बार आएगी इसमें बनाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे दो दो करते हुए फंदे निकालेंगे, एक हो गया, फिर दो निकालेंगे, फिर से बनाएंगे हम एक और दो बार लिए, फिर से इस जगह पे डालेंगे, दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे, एक बार निकाला और ये दूसरी बार, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे हमारे पास चार फंदे हो जाएंगे। तो पहले तीन फंदों को निकालेंगे और फिर से दो फंदे को, ठीक है। जब यहाँ से इस डिज़ाइन को यहाँ पे बनाएंगे तो एक ही बार निकालेंगे। देखिए जब यहाँ से यहाँ बनाना है तो इस डिज़ाइन को बनाएंगे, इसके बाद जब ये डिज़ाइन बन जाएगी तो ऊपर जाते हुए हम छः चेन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे और इस जगह पे फिर से हम यहाँ से बनाना शुरू करेंगे। दो दो फंदे करते हुए दो बार निकालेंगे, एक बार हो गया, फिर दो बार धागा लेंगे, इस जगह पे डालेंगे, पहले दो फंदे निकालेंगे और फिर से दो फंदे निकालेंगे। फिर क्रोशिया पे दो बार धागा लिए हमने, इस जगह पे डालेंगे, फिर दो फंदे निकालेंगे और फिर से दो फंदे निकालेंगे। टोटल चार हो जाएंगे। तो इससे पहले तीन फंदों को पहले निकालना है आपको, फिर दो फंदों को, ठीक है। देखिए कुछ इस तरह से डिज़ाइन बन के आएगी। फिर दो बार धागा ले लेंगे। अब देखिए ये जो डिज़ाइन है इसे छोड़ देंगे, अब यहाँ पे बनाना शुरू करेंगे। फिर उसके बाद जब यहाँ पे बन जाएगी तो इसे छोड़ेंगे और यहाँ पे बनाएंगे, फिर इसे छोड़ेंगे, इसे एक एक स्किप करते हुए जाना है आपको। ये उभार वाला जो डबल क्रोशिया दिख रही है, सिंगल क्रोशिया ये वाली, और उसके बाद वाले में, ठीक है। तो इसी तरह से करते हुए मैं लाइन कंप्लीट करती हूँ, फिर दिखाती हूँ।
तो देखिए पूरी लाइन बनने के बाद कुछ इस तरह से हमारी दिख रही है। अगर आप यहाँ पे अगर बॉर्डर लाइन बना रही हैं अगर लेस के लिए तो क्या करें जो है हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया की लाइन आठ, नौ लाइन, नौ चेन बनाते हुए बनाई थी तो आप यहाँ पे कम कर दें, ठीक है? कम करने के बाद ये डिज़ाइन बनाएँ। अब देखिए लास्ट में हमारी एक पट्टी बच गई यहाँ पे। जैसे शुरुआत में मैंने एक बनाया हुआ था, सेम इस तरह से आपको करना है, एक और दो बार धागा लेंगे, लास्ट वाले पे जाएँगे इस तरह से और यहाँ पे दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे, एक बार निकाला, दूसरी बार और ये तीसरी बार। एक चेन लेंगे, इधर पलट जाएँगे हम। अब देखिए किस तरह से करना है। सबसे फ़र्स्ट वाली चेन पे यहाँ पे जो हमने बनाया ट्रिपल क्रोशिया यहाँ पे डालेंगे, एक सिंगल क्रोशिया बनाना है आपको इस तरह से। अब जो हमने छः चेन ली हुई इसके बीच में देखिए हमें पाँच सिंगल क्रोशिया, सॉरी हाँ पाँच सिंगल क्रोशिया, तीन चेन और पाँच सिंगल क्रोशिया बनाना है, ठीक है। दो हो गई, तीन, चार और ये पाँच। थोड़ा सा इसे इस तरह से खिसका ले, ठीक है, ताकि एडजस्ट हो सके। अब यहाँ पे तीन चेन लेंगे, एक, दो और ये तीन चेन, फिर से हम यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया, दो सिंगल क्रोशिया, तीन सिंगल क्रोशिया, चार सिंगल क्रोशिया और ये पांचवा सिंगल क्रोशिया, ठीक है, पांचवा सिंगल क्रोशिया। यहाँ तक आप लेस बना सकती हैं। आगे का डिज़ाइन जो फिर रिपीट करेंगे आप तो आप उससे कोई भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं। फिर यहाँ पे ले लेंगे आप पाँच सिंगल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब एक, दो और ये तीन चेन लिया हमने, फिर सेम जगह पे डालेंगे पाँच सिंगल क्रोशिया फिर से बनाएँगे हम। तो इसी तरह से करते हुए ये राउंड हम कंप्लीट करते हैं, फिर दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पे देखिए डिज़ाइन हमारी कंप्लीट होती है। लास्ट में जो हमारे पास ये ट्रिपल क्रोशिया या जो हमने चेन बनाई थी, इस जगह पे इसके अंदर से इस तरह से डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया यहाँ भी बना लेंगे। इस डिज़ाइन को फिर से रो वन से स्टार्ट करेंगे ये वाली लाइन, तो फिर किस तरह से करेंगे वो देख लीजिए। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच चेन बना लिए हमने। इधर पलट लेंगे, क्रोशे पे दो बार धागा लेंगे, एक और ये दो। जहाँ हमने ये तीन चेन का गैप बनाया, सेम ये डिज़ाइन यहाँ पे बनेगी हमारी, इस तरह से लेंगे यहाँ पे दो दो फंदे करते हुए दो बार निकालेंगे, फिर से दो बार धागा लेंगे। ट्रिपल क्रोशिया बनाना है लेकिन पूरा नहीं बनाना है आपको, दो फंदे निकाले और फिर से दो फंदे निकाले, फिर दो बार धागा लेंगे, फिर से इस जगह पे डालेंगे, दो बार फंदे निकालना है आपको और फिर से दो बार, चार फंदे रहेंगे, पहले तीन फंदों को निकालेंगे, उसके बाद दो फंदों को। ऊपर जाते हुए छः चेन लेंगे हम, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से रिपीट करेंगे, एक और दो बार धागा लेंगे, सेम इसी जगह पे डालना है आपको, दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे, एक बार निकाला, दूसरी बार, फिर दो फंदे लेंगे, एक और ये दो, ठीक है, फिर एक और दो फंदे निकाले हमने, फिर दो फंदे निकालेंगे और फिर से दो फंदे, टोटल चार फंदे रह जाएँगे। पहले तीन को निकालना है और फिर दो को निकालना है।
फिर नेक्स्ट डिज़ाइन जाने के लिए यहाँ पे अभी चेन नहीं लेना आपको, इस तरह से लेंगे और यहाँ पे आ जाएँगे जहाँ हमने तीन चेन लिया हुआ है। फिर दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे दो बार, फिर से दो दो फंदे करते हुए दो बार निकालेंगे, दो फंदा निकाला हमने और फिर से दो फंदा, फिर से क्रोशे पे धागा लेंगे, इस तरह से दो फंदे निकाले और फिर से दो फंदे, टोटल चार फंदे रहेंगे आपके ये। तीन फंदों को निकालना है, फिर दो फंदों को, फिर ऊपर जाते हुए देखिए जब ये पत्ती बना लेंगे उसके बाद आपको छः चेन लेना है, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच और ये छः, सेम इसी तरह से करते हुए जैसे मैंने ये लाइन बनाई है आपको फिर यहाँ पे बनाना है, ठीक है। यहाँ पे बनाने के बाद फिर पत्ती यहाँ बनेगी, फिर यहाँ से बनने के बाद जैसे ये लाइन पूरा करने के बाद ये हमने बनाया, फिर यहाँ पे बनाया आप, ठीक है। तो इसी तरह से करते हुए जाना है आपको। देखिए अगर आप धागे से भी बनाती है तो कैसा लगेगा वो, तो मैं दिखाती हूँ आपको। देखिए धागे से अगर लेस बनाती है तो कुछ इस तरह से दिखेगी, बहुत ही प्यारी और खूबसूरत सी देखिए। तो चलिए बनाइए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आज का वीडियो आप सबको कैसा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दें। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें। तो मिलते हैं कुछ न्यू वीडियो के साथ। Thank you.